नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पवन झागड़ा और आप देख रहे हैं अपना चैनल स्मॉल हाउस प्लान। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक बेहतरीन से प्लान के, जैसा कि स्क्रीन पर आपने हमारा थंबनेल देखा होगा और आज हम इसी मॉडल को डिस्कस करने वाले हैं। हमारे एक सब्सक्राइबर थे, वो लगातार कमेंट कर रहे थे कि सर मुझे ऐसा प्लान चाहिए जिसमें मैं नीचे भी पोर्च दे सकूं और ऊपर ऊपर भी पोर्च दे सकूं। तो उन्हीं के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग मैंने इस प्लान को क्रिएट किया है। और इस प्लान में दोस्तों चारों तरफ स्पेस है, मतलब कि आप ये समझ सकते हैं कि घर आपका खेत में बना हुआ है, जिससे आप चारों तरफ से विंडो, खिड़की वगैरह लगा सकें, जिससे चारों तरफ से आपका वेंटिलेशन भी होता रहे। तो उसी को ध्यान में रखते हुए इस मॉडल को मैंने डिजाइन किया है। आपको हम ये मॉडल पूरा दिखाने वाले हैं और आपको बताना चाहेंगे, अगर आप इस मॉडल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारी website smallhouseplane.com पर जरूर विजिट करें या आप हमारे एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं। हमारा एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो चलो आज का जो प्लान है उसे हम डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, आज हम इस मॉडल को डिस्कस करने वाले हैं। काफ़ी खूबसूरत प्लान है और इसमें दोस्तों काफ़ी समय भी मुझे लगा है बनाने में, और मैं कल कल से मैंने स्टार्ट किया था, फिर मैं लगातार काफ़ी काम किया तब इस प्लान को मैं बना पाया। और ये जो मकान है काफ़ी बड़े स्पेस में बना है और आप देख सकते हैं चारों तरफ विंडो वगैरह मैंने दिया है, क्योंकि यहाँ पर चारों तरफ इनकी जगह है, तो इस वजह से प्रॉपर वेंटिलेशन हो सके। आप देख सकते हैं विंडो, और विंडो में दोस्तों जो गांव में खपरेल का डिजाइन होता है उसको भी मैंने यहाँ पर दिया है, उसको लुक क्रिएट करने के लिए। तो चारों तरफ विंडो, जिससे वेंटिलेशन की कोई भी दिक्कत ना होगी इस मकान में। और आप अगर रेलिंग की बात करें, ग्रिल की बात करें, तो वो भी आप यूनिक और एक डिफरेंट देख रहे होंगे। जैसा कि मैंने रेलिंग जो क्रिएट की है वो भी आप देख पा रहे होंगे। और फ्रंट से बात करें, इधर आप देख सकते हैं दोस्तों, ये मैंने अपने लोगो भी दोनों लगा रखे हैं। दोस्तों बहुत से लोग हैं जो वीडियोस को कॉपी करके फेसबुक इंस्टाग्राम पर अपडेट करते हैं, इस वजह से मैंने अपने लोगो वगैरह और यहाँ स्मॉल हाउस प्लान अपने चैनल का नाम भी दिया है। तो फ्रंट की बात करें तो फ्रंट से सामने से मकान आपका ऐसा दिखेगा। आपको ग्राउंड फ्लोर पर भी एक पोर्च देखने को मिल रहा होगा आगे, जिसमें दो पिलर हैं और इसके बाद एक पोर्च बना है। और ऊपर की बात करें तो ऊपर भी आपको पोर्च देखने को मिल रहा होगा। तो इसी मॉडल को आज हम डिस्कस करने वाले हैं जिसकी मैं बात कर रहा था। तो यही पूरा मॉडल होने वाला है। तो सबसे पहले मैं अगर इसको बात करूँ, जूम करके आपको दिखाना चाहूँ, जिससे आपको इसका रियलिस्टिक व्यू समझ में आ जाए कि घर कैसा बना हुआ है। इसमें दोस्तों मैंने पेंट वगैरह नहीं किया है, सिर्फ व्हाइट पेंट और प्लास्टर का जो कलर होता है, जब आप प्लास्टर कराएंगे मकान में तो ऐसा ही दिखता है, जो आपको ब्लैक टाइप का एरिया दिख रहा होगा, और व्हाइट का कॉम्बिनेशन दिया है। अगर आप इसमें पेंट वगैरह कराना चाहते हैं तो अपने अकॉर्डिंग जो भी आपको बेस्ट पेंट पेंट लगे तो आप करा सकते हैं। और कुछ डिजाइनिंग के पर्पज से जहां विंडो लगी है वहां पर दोस्तों मैंने देख सकते हैं व्हाइट और ग्रे का कॉम्बिनेशन दिया है। इधर भी आप साइड में भी देख सकते हैं। तो ये पूरा ओवरऑल मकान होने वाला। अगर हम इसके साइज की बात करें दोस्तों कि इसकी लंबाई चौड़ाई क्या है, तो इसका जो फ्रंट है वो लगभग आपका 36 फीट है, 36 फीट फ्रंट है। और लंबाई की बात करें तो दोस्तों जहां से पोर्च स्टार्ट होता है और लास्ट तक लगभग आपका 48 फीट है। तो टोटल 36 क्रॉस 48 में दोस्तों मकान बना है। 36 आपका फ्रंट है और 48 आपकी गहराई है।
तो 36 बाई 48 फीट में पूरा मकान बनकर रेडी हुआ है। दोस्तों ये मकान अगर हम बात करें ज़्यादातर ग्रामीण में ज़्यादा बेस्ट लगेगा, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे स्पेस होता है और पोर्च वगैरह वहाँ पर ज़्यादा बेस्ट लगते हैं। तो बात करते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर की। तो ये देखिए दोस्तों ग्राउंड फ्लोर है आपका। पहला फ्लोर की बात करें तो ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने स्मॉल हाउस प्लान का वेजिंग दिया है और स्टेयर्स के माध्यम से आप जाएंगे तो ये आपका पोर्च का एरिया है। फ्रंट में आप देख रहे हैं कि डोर और दोनों तरफ विंडो प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए, और इधर भी विंडो दोस्तों, इधर भी विंडो, क्योंकि दोनों तरफ बेडरूम्स हैं तो आपको प्रॉपर वेंटिलेशन होता रहेगा। और साइड में भी विंडो दिए हैं मैंने, जहां जहां मैं दे सकता था, जहां जहां पर पॉसिबिलिटी है। आप देख सकते हैं साइड में तीन विंडो है, पीछे भी तीन विंडो है और इधर भी तीन विंडो है। तो वेंटिलेशन की किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होगी, हवा वगैरह आपकी आसानी से पास होगी। तो आप जैसे स्टेयर से चढ़कर जाते हैं तो आपको पोर्च मिलता है, इसका मेन डोर मिलता है। और टॉप से अगर मैं दिखाना चाहूँ आपको ऊपर से घर कैसा दिखता है, तो आपको पहले एक आठ फीट की अप्रॉक्स गैलरी मिलती है और दोनों तरफ लेफ्ट और राइट दोनों तरफ बेडरूम देखने को मिलते हैं, आप देख रहे होंगे। और आगे जाते हैं तो आपका बड़ा सा है स्पेस देखने को मिलता है। इधर भी आप, इधर मैंने दोस्तों डाइनिंग एरिया, खाने वगैरह का इंतजाम किया, इधर आपका ड्राइंग एरिया है और ये आपके दो बेडरूम फ्रंट में, दोनों तरफ अलग अलग मैंने डोर दिए हैं, आप देख सकते हैं। और दोनों बेडरूम के लिए साइड से विंडो और फ्रंट से विंडो दिया है। आगे बढ़ते हैं तो आपका ये आंगन, इधर आपका डाइनिंग एरिया और इधर आपकी स्टेयर्स हैं, चढ़ने के लिए आप चढ़ेंगे और टर्न होकर वापस आएंगे। और सबसे पीछे भी आपको दो बेडरूम मिलते हैं, बीच में आपका किचन है। दोनों बेडरूम के बीच में जो आठ फीट का स्पेस है उस पर मैंने किचन दिया है। और इधर की बात करें तो इधर आपको दो लेट बाथ दिए हैं दोस्तों मैंने। और ये साइड में आप इसे कंबाइन भी कर सकते हैं, अलग अलग कर सकते हैं। हालांकि मैंने अलग अलग किया है, बीच में एक वॉल बना दिया है और दोनों के लिए मैंने यहाँ पर डोर दे दिए है। तो अभी ग्राउंड फ्लोर पर यहाँ पर आपको दो चार बेडरूम और बीच में डाइनिंग हॉल और इधर स्टेयर्स और दो लेट बाथ, किचन और पोर्च देखने को मिलता है, जो कि मैंने यहाँ पर बनाया है। अभी आपका जब ऊपर दिखाएंगे तो आपको जो बीच में ज़्यादा स्पेस छूटा दिख रहा ना, इसी वजह से आपका छूटा है, क्योंकि मैंने ऊपर यहाँ बेडरूम से शिफ्ट किए हैं। अभी आपको समझ में आएगा। तो ये अभी ग्राउंड फ्लोर आप देखिएगा कितना खूबसूरत बना है और साइड से भी आप देख लीजिए चारों तरफ से कि मकान कैसा आपका बनने वाला है। तो ये ग्राउंड फ्लोर की बात होगी। टॉप से आप देखें ऊपर से तो आपको ऐसा दिखेगा, फ्रंट से ऐसा दिखेगा। बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो जैसे दोस्तों फर्स्ट फ्लोर पर आप पहुंचते हैं स्टेयर्स के माध्यम से, तो जहां पर पीछे डाइनिंग एरिया था वो उसको मैंने रूम में कन्वर्ट कर दिया है और इधर आपका ड्राइंग एरिया था उसको भी रूम में कन्वर्ट कर दिया है। जो आगे वाले आपके बेडरूम थे उसको मैंने यहाँ पर बालकनी में कन्वर्ट कर दिया है और जो आगे वाला पोर्च था उसको भी बालकनी में कन्वर्ट कर दिया है और सबसे पीछे आपको पोर्च क्रिएट कर दिया है। ये देख सकते हैं आगे शिफ्ट कर दिया है पूरा। ये आगे वाला ग्राउंड फ्लोर का जो आगे वाला एरिया था रूम पोर्च, उसको जस्ट मैंने पीछे शिफ्ट किया है और आगे आपका बड़ा सा बालकनी, छत पर आप जब पहुंचेंगे ना तो आपके पास बहुत सारा स्पेस होगा, आप यहाँ पर टहल सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं जो आपकी रिक्वायरमेंट हो। तो ये ग्राउंड फ्लोर के बाद फर्स्ट फ्लोर और रेलिंग की बात करें तो आप देख सकते हैं ग्रिल भी बहुत ही खूबसूरत यहाँ पर मैंने डिजाइन की है। और अगर आप बात करते हैं कि पीछे मकान में रूम कितने बचे हैं, अभी भी आपके रूम चार ही हैं, वही पीछे वाले दोनों बेडरूम सिमिलर हैं और किचन बीच में बना था, बीच में बना स्टेयर्स आपका जो जहाँ था वहाँ स्टेयर्स है, और जो लेट बाथ दोनों थे वो भी है, बस एक में मैंने अटैच कर दिया है। इस बेडरूम में अटैच लेट बाथ है दोस्तों, इसको एक्सेस कर पाएंगे आप क्योंकि यहाँ डोर दिया है और ये सेपरेट है, ये सभी लोग इस्तेमाल कर पाएंगे। और ये पोर्च का डिजाइन और सिमिलर विंडो वगैरह जहां पर पॉसिबिलिटी हो सकती थी वहां पर दिया है, आप देख सकते हैं प्रॉपर तरीके से। ये फर्स्ट फ्लोर है, आप देखिएगा तो ये बेहतरीन सा डिजाइन। अब बात करते हैं इसके लास्ट फ्लोर की। तो लास्ट फ्लोर पर जैसे आप पहुंचेंगे तो चारों तरफ से वही फिर से आपका ग्रिल का डिजाइन जो बनाया था फर्स्ट पे, हाँ, फर्स्ट फ्लोर पे वही सिमिलर ग्रिल का डिजाइन देखने को मिलता है। ये दोस्तों आपकी गुमटी बनी है जो आपको स्टेयर्स को ढकने का काम आएगा बरसात वगैरह में। तो ये आपका ओवरऑल 36 क्रॉस 48 में मकान बनकर रेडी होता है। अगर आप इसका 2D प्लान चाहते हैं कि रूम का साइज क्या है, विंडो का साइज क्या है, तो सभी साइजेज आपको हमारी वेबसाइट smallhouseplane.com पर मिलेंगे। आप वहां पर एक बार जरूर विजिट करें। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि दोस्तों मैं लगातार घर के नक्शे वगैरह क्रिएट करता रहता हूं, तो अगर आप हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसके लिए भी कर सकते हैं, उसके लिए कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। नंबर हमारा आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और अगर आपको ये वीडियो हमारा पसंद आया हो दोस्तों, मॉडल आपको पसंद आया हो, तो वीडियो को एक बार लाइक करके जरूर जाएं। चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया अभी तक तो एक बार जरूर कर लें, जिससे मैं आपको लगातार ऐसे वीडियो देता रहूं। तो दोस्तों मैं ऐसा करता हूं कि आपको ये वीडियो हमारा पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक से जरूर कर दें। आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक पर, या आप हमारे टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सअप चैनल पर। सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। अगर आप हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर भी हमारा व्हाट्सअप का आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वो केवल चैट पर उपलब्ध नहीं, चैट पर उपलब्ध है दोस्तों, कॉल नहीं लगेगा, इसका विशेष ध्यान रखें। और ये हमारी पेड सर्विस होगी। अगर आप हमसे कांटेक्ट करते हैं आपको 50% पेमेंट एडवांस देना होगा, 50 बाद में, इसका विशेष ध्यान रखें। लेकिन पेमेंट आप तभी करें जब आपकी हमसे बात हो जाए, मैं आपसे खुद बात करूंगा, अन्यथा अन्य व्यक्ति को पेमेंट बिल्कुल ना करें, नहीं तो आपके साथ फ्रॉड भी हो सकता है, इसका विशेष ध्यान रखें। तो वीडियो को मैं यहीं समाप्त करूंगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो को लाइक शेयर।